हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel tech study ITIपुर में। आज हम बात करने वाले हैं बीएसएफ की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, उसकी डिटेल वीडियो हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। उस नो, डिटेल नोटिफिकेशन पे क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या क्या एज क्राइटेरिया है, सब डिस्कशन करेंगे। इसका आप लोग को अगर याद होगा, मैंने एक शॉर्ट नोटिस आया था जब, तभी मैंने एक वीडियो प्रोवाइड करा दी थी कि एक बीएसएफ की बम्पर वैकेंसी आने वाली है ITI ट्रेड वालों के लिए। तो उसी पर डिटेल नोटिफिकेशन आ गया है, फॉर्म भरा जा रहा है, फॉर्म कैसे भरना है उसकी भी वीडियो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। बस कमेंट सेक्शन में हमें ये बता दीजिएगा आपको वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए फॉर्म भरने की, और वीडियो कैसी लगी आपको ये भी हमें लास्ट में बता दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि ये डिटेल नोटिफिकेशन मैं वहीं मेरे टेलीग्राम चैनल पर ही शेयर करूँगा। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, उस डिटेल नोटिफिकेशन को आपको ओपन करके दिखा देते हैं। जैसा कि आप सब यहाँ पे देख पा रहे होंगे, हमने नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। Government of India, ministry of home affairs, border security force की तरफ से 20 फरवरी को नोटिफिकेशन जारी किया गया था, और इसकी जो है फॉर्म भरने की फॉर्म जो है भरना स्टार्ट हो गए हैं। टोटल बारह सौ चौरासी पोस्ट पे वैकेंसी है, जिसमें से 1220 मेल की है और चौंसठ वैकेंसी जो है फीमेल की है। लेवल थ्री की जॉब है, देख पा रहे हो कितना अच्छा अमाउंट है, इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये। मतलब अगर हम बात करें टी एच आर ए मिला करके चालीस हज़ार अप्रॉक्स आपकी सैलरी बनने वाली है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी इसमें बनेगी। और इसमें जो है ये एक चेंजेस किया गया कि आपको स्टेट वाइज या ट्रेड वाइज, कैटेगरी वाइज आपको जो है वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। ये जो वैकेंसी आई है आपको स्टेट वाइज दी है, आप अपने ही स्टेट में ही फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसमें देख पा रहे होंगे बीएसएफ जो है 2023 के लिए वैकेंसी जारी की गई है मेल फीमेल के लिए, और जो एक कैंडिडेट है वो एक ही ट्रेड के लिए एक ही पोस्ट पे फॉर्म अप्लाई कर सकता है, मल्टीपल पोस्ट के लिए मल्टीपल फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकता। क्या इसमें सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर पीएचटी फिजिकल होगा, पीटी, फिर डॉक्यूमेंट, फिर उसके बाद trade test and medical certificate, medical examination, then आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। इसमें क्या कहा गया कि स्टेट वाइज जो जारी की गई है, यहाँ पे देख पा रहे हैं state wise and trade wise vacancy जारी की गई है। तो अगर आपको जो है अपने जिस भी आप वैकेंसी में फॉर्म भरेंगे वहाँ का आपका डोमिसाइल होना चाहिए, मतलब कि आप अपने होम या डोमिसाइल के स्टेट में ही फॉर्म भर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आप महाराष्ट्र में भर दिए, महाराष्ट्र के हैं तो अरुणाचल प्रदेश में भर दिए, ऐसा नहीं भर सकते। आप अपने स्टेट में ही भरेंगे, और जब भी फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर डी वी में आपको वहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना होगा, आपको कि वहाँ पर दिखाना होगा कि हाँ कि हम इस स्टेट के हैं भैया। तो और यहाँ पे जैसे थोड़ा सा बात करें नीचे की तरफ, तो यहाँ पे जो बात किया गया है कि जो है आ, मतलब यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफिसर हैं वो एनओसी सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराएंगे कि उनको कोई दिक्कत नहीं है, और उसके साथ साथ जो है फिजिकल हैंडीकैप जो है अपना पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराएंगे। और यहाँ थोड़ा सा हम स्क्रॉल करते हुए आते हैं नीचे की तरफ, तो यहाँ पे जो है का, कास्ट सर्टिफिकेट की बात की गई है। कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए फॉर रिस्पेक्टिव स्टेट से, आ, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का आप लोग बनवा लेंगे। और उसके साथ साथ डोमिसाइल आपका होना चाहिए, अगर आप जो है वैलिड डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे आपने उत्तर प्रदेश से अप्लाई किया तो आपको जो है वहाँ पे उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। और उसके साथ साथ जो अदर कैटेगरी है उनको रिजर्वेशन के हिसाब से S C, S T, O B C, W S देखने के लिए मिलेगा।
इसमें क्या कहा गया कि written examination computer based CBT कराया जा सकता है या ओएमआर किसी में से भी कराया जा सकता है। और यहाँ पे हम थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ बात करेंगे कि यहाँ पर आपको candidate must carry at least one photo, मतलब आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए आपके पास, एक Aadhaar card, voter ID, driving licence, identity certificate, चाहे यूनिवर्सिटी या कॉलेज की तरफ से जो ओरिजिनल जारी किया गया वो होना चाहिए। अब यहाँ पे एग्जामिनेशन पेमेंट की बात करें, यहाँ पे अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए बात करें सौ रुपये फॉर्म फीस है, सैंतालीस रुपये इनका सर्विस चार्ज है, सैंतालीस रुपये बीस पैसे। और बाकी जो हैं मतलब उनको फ्री ऑफ कॉस्ट है, जैसे एस सी हो गए, एस टी हो गए, एक्स सर्विस मैन हो गए, यहाँ पे देख पा रहे होंगे लिखा हुआ गया जो वोमेन है, इन सबको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, इन सब इन सबको पेमेंट नहीं करना है। अब यहाँ पे बात करते हैं रिक्रूटमेंट एजेंसी की, तो अलग अलग स्टेट के लिए उन्होंने अलग अलग रिक्रूटमेंट एजेंसी को रिस्पॉन्सिबल बनाया है। यहाँ पे देख पा रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख की बात करें रीजन की, तो यहाँ पे फ्रंटियर हेडक्वार्टर BSF Srinagar जो है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है, ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे आपका। और यही, और यहाँ पर आपका सेंटर भी दिया हुआ है, यहीं आपका सेंटर भी होगा। और यहाँ पे जे एन जम्मू रीजन की बात करें, इसमें भी ये फ्रंटियर हेडक्वार्टर जम्मू को ही जो है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल किया गया है और यहाँ पर आपका सेंटर भी दिया हुआ है साथ साथ। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे पंजाब, हिमाचल प्रदेश, अलग अलग स्टेट के अलग अलग दिए हुए हैं, तो आप लोग अपना देख लीजिएगा, क्योंकि मैं हर एक उस पर बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बिहार और सिक्किम के तो फ्रंटियर जो है नॉर्थ बंगाल के, बंगाल का दिया गया है। यहाँ पर आपका जो है सेंटर दिया गया है, एजेंसी और सेंटर का नाम दिया गया है। अब यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल करते हुए यूपी दिल्ली की बात करें, IG headquarter F H Q B S F new Delhi की दिया गया है यहाँ पे, ये आपका सेंटर जो है यहाँ पे दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है वो कौन सी रिस्पॉन्सिबल है वो यहाँ पे उत्तराखंड, उड़ीसा, अलग अलग स्टेट के अलग अलग दिए गए हैं। यहाँ पे हम बात करते हैं एज क्राइटेरिया के, अट्ठारह से पच्चीस साल की आपका एज क्राइटेरिया रहने वाला है। S C S T O B C को गवर्नमेंट रूल के हिसाब से तीन साल पाँच साल का छूट देखने के लिए मिलेगा। ये देख पा रहे हैं एस सी एस टी को पाँच साल के लिए, ओ बी सी के लिए तीन साल के लिए। अदर जो जम्मू और लद्दाख या जो और भी गढ़वाली हैं उन लोग को भी देख देख पा रहे होंगे यहाँ पे पिछड़े जाति मतलब पिछड़े लोग हैं या उनको अदर रिलैक्सेशन पाँच साल का देखने के लिए मिलेगा। और उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा आगे की तरफ बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे अलग अलग ट्रेड के अलग अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की गई है। अगर बात करें कांस्टेबल कॉबलर की, कांस्टेबल टेलर की, कांस्टेबल वॉशरमैन की, कांस्टेबल बार्बर की, कांस्टेबल स्वीपर की, तो इनके पास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और ये जो must be proficient in a respective trade, ये आपके लिए यहाँ पे कहा गया है, यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराना पड़ेगा क्योंकि, और उसके बाद यहाँ पे मस्ट क्वालिफाइड ट्रेड टेस्ट, और उसके बाद आपको ट्रेड टेस्ट जो है जो कराया जाएगा उसमें आपको ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई करना होगा। और आपको रिस्पेक्टिव ट्रेड में जो प्रोफिशिएंट की बात है, सिर्फ प्रोफिशिएंट पे मत ध्यान दीजिएगा क्योंकि वहाँ पर आपको एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा एक्सपीरियंस का या कुछ भी। और उसके बाद यहाँ पे दूसरा बात करें, दूसरी वैकेंसी जो है दूसरे उसके लिए constable cook, constable water carrier और उसके साथ वेटर।
जो ये तीन है ट्रेड के लिए है वैकेंसी है, इसमें आपके पास टेंथ होना चाहिए और इसमें आपके पास N S Q F N S Q F level one का कोई भी एक कोर्स हो आपने किया हुआ किचन या फिर जो है N S N S D C national skill development corporation के द्वारा मान्यता प्राप्त रिकॉग्नाइज्ड हो तो उससे आपने किया तो भी आपका माना जाएगा। यहाँ पे आपको जो मल्टीपल स्किल्ड जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपका स्टेट बोर्ड हो या सेंट्रल बोर्ड के द्वारा होना चाहिए टेंथ। अब यहाँ पे बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। आपकी हाइट क्या होगी, जो नॉर्मल कैंडिडेट हैं सभी कैंडिडेट उनको एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट, पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए और फीमेल का एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। और रिलैक्सेशन की बात करें जो एस टी कैंडिडेट है उनको एक सौ साठ देख पा रहे होंगे। और उसके साथ साथ जो शेड्यूल जो अदर भी गढ़वाली वगैरह जो नॉर्थ ईस्टर्न के कैंडिडेट हैं, गढ़ यहाँ पे गढ़वाली, कुमायूं, इन सबको देख पा रहे होंगे एज हाइट में थोड़ा सा छूट आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आप लोग अपनी कैटेगरी के हिसाब से देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ वेट की। तो वेट के लिए इन्होंने क्या कहा कि एज पर स्टैंडर्ड आपकी हाइट के हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। और यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे की तरफ बात करेंगे तो method of selection first phase में आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा। आपको जो है ऑनलाइन एडमिट कार्ड जो है ईमेल या एसएमएस के माध्यम से रिटन एग्जाम के बारे में बता दिया जाएगा। और इसमें जो है क्या क्या कहा गया कि आपको रिटन एग्जाम सौ मार्क्स का होगा और सौ क्वेश्चन होंगे, जिसमें से thirty five percent E W S और अनरिजर्व को लाना होगा क्वालिफाई करने के लिए, एंड एक्स सर्विसमैन को भी पैंतीस परसेंट, तैंतीस percent S C S T O B C को क्वालिफाइंग करने के लिए एग्जाम लाना होगा। कट ऑफ इतने पे नहीं बने, कट ऑफ इससे हायर साइड जाएगी। ये आपको क्वालिफाई करने के लिए लाना होगा इतना, ताकि आप आ, उसमें आ सकते हैं एग्जाम में फिजिकल के लिए। और यहाँ पे बात करें सी बी टी या ओ एम आर बेस किसी भी कराया जाएगा, ब्लू या ब्लैक पॉइंट पेन, और केवल आपको जो है मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन होगा। यहाँ पे देख पा रहे होंगे पच्चीस क्वेश्चन आपके जो है जी एस जनरल अवेयर से आएंगे, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, ये मैथमेटिक्स आएगा पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर का, और उसके साथ साथ रीजनिंग आएगा, एप्टीट्यूड उस पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर का, बेसिक नॉलेज ऑफ इंग्लिश की बात करें या हिंदी की बात करें पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। टोटल दो घंटे का ड्यूरेशन होगा, एक सौ बीस मिनट का। और यहाँ पर क्या कहा गया, all candidate required to fill shade name, roll number, date of birth, language, post, trade, सब चीज़, क्वेश्चन, बुकलेट सीरीज, ये सब आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा आगे की तरफ बात करें, यहाँ पे ब्लैक पॉइंट पेन लेके जाना है आपको एग्जाम में, सब बात किया गया है। और उसके बाद यहाँ पे पंद्रह मिनट जो है पहले, मतलब एग्जाम स्टार्ट होने से पहले, और सॉरी यहाँ कैंडिडेट रिपोर्टिंग आफ्टर पंद्रह minute of the commencement of the examination will be not allow. तो यहाँ पे आपको जो है ऐसा नहीं है कि आपको कोशिश कीजिएगा कि एक आध घंटे पहले वहाँ पे पहुँच जाएंगे, रिपोर्ट कर देंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। सेकंड फेज में आपका फिजिकल कराया जाएगा पीएचटी, जिसमें आपकी रेस भी होगी। पहले हाइट चेस्ट तो मैंने ऊपर बता ही दिया। रेस मेल के जो है पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में दौड़ना है, फीमेल सोलह सौ मीटर साढ़े आठ मिनट में दौड़ना है, ये देख पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका जो है वेट आपके हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। और यहाँ पे थोड़ा सा हम आगे की तरफ बात करेंगे तो यहाँ पे नोट दिया कि नो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो है एक सर्विसमैन के लिए कोई फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा। पीटी जो है केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, आपको उसके लिए कोई मार्क्स नहीं देना। इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट करा दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट में आपको डोमिसाइल बार बार बताया जा रहा है, डोमिसाइल का ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपी से हैं तो यूपी से अप्लाई कीजिएगा, महाराष्ट्र के हैं तो महाराष्ट्र, क्योंकि वहाँ पे आपको डोमिसाइल देना पड़ेगा। अगर आप डोमिसाइल नहीं दे पाते आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा ट्रेड टेस्ट, उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट होने के बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट में क्या क्या होगा यहाँ पे देख पा रहे हैं। कॉबलर जो है, कॉबलर की वैकेंसी के लिए पॉलिश करना होगा shoes, handle tools, cutting leather, repair, stitching shoes. उसके साथ साथ जो टेलर है उसमें कटिंग, क्लोथ, स्टिचिंग, यूनिफॉर्म। फिर वॉशरमैन जो है आपको धोना पड़ेगा कपड़े वगैरह, बार्बर को हेयर कट वगैरह आना चाहिए। स्वीपर को जो है यहाँ पे क्लीनिंग, स्वीपिंग, बाथरूम, टॉयलेट साफ करना आना चाहिए। तो ये जो है उसमें आपको क्या क्या है, must be proficient in respective trade. यहाँ पर मैं बार बार बता रहा हूँ आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे देना पड़ेगा या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। और यहाँ पे मस्ट क्वालिफाइंग नेचर का ही सिर्फ है। और यहाँ पे बात करें कुक की, कुक के लिए कोई ट्रेड टेस्ट रिक्वायर्ड नहीं है। वेटर कैरियर के लिए कोई ट्रेड टेस्ट रिक्वायर्ड नहीं है। वेटर वेटर के लिए जो है कोई भी ट्रेड टेस्ट रिक्वायर नहीं है। इसमें यहाँ पर आपको सिर्फ एक साल का लेवल वन का अपनी सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराना होगा। ऊपर एक्सपीरियंस, यहाँ पे सर्टिफिकेट, यहाँ पे डिटेल, यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन उसके बाद करा लिया जाएगा, आप देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम बात करते हैं, थोड़ा सा नीचे की तरफ और भी देखते हैं। यहाँ पे कंडीशन ऑफ ई डब्ल्यू एस की बात की गई। ई डब्ल्यू एस आपका कब से 2019 से लागू किया गया, दस परसेंट रिजर्वेशन कोटा मिलता है। यहाँ पे एक सर्विसमैन की बात की। इसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। फाइनल मेरिट लिस्ट में आपको सिलेक्शन होता है। और उसके बाद यहाँ पे जो है नो वेटिंग लिस्ट, कोई वेटिंग लिस्ट नहीं जारी की जाएगी कि अगर वो कैंडिडेट छोड़ता है तो आपको दिया जाएगा, ऐसे कोई वेटिंग लिस्ट नहीं है जारी की जाएगी। यहाँ पे इन्होंने साफ कहा। आप अप्लाई कैसे करेंगे, आपको जो है ऑनलाइन मोड में अप्लाई करना है। बीएसएफ की ये वेबसाइट है। आपको 27 मार्च 2023 को रात 12 बजे से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना। फॉर्म कब से चालू है, 26 फरवरी से जो है चालू हो चुका है। अब यहाँ पे बात करते हैं डोमिसाइल सर्टिफिकेट। डोमिसाइल सर्टिफिकेट जैसे आप वहाँ पे सेलेक्ट होते हैं तो आपको जो है वैलिड प्रूफ देना होगा डोमिसाइल या परमानेंट रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट। जैसे मैं यूपी से हूँ तो यूपी में अगर मेरा सिलेक्शन हो जाता है तो मुझे यूपी का डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। इन केस असम में क्या है कि असम में जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट इशू नहीं होते हैं तो उनको वहाँ का असम का जो है एक मतलब प्रूफ करना होगा कि वे असम के कैंडिडेट हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं रेजिडेंशियल स्टेटस आपको डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी से, मतलब वहाँ के ज़िले अधिकारी से आपको प्रमाणित कराना होगा कि आप असम राज्य के रहने वाले हैं। तो आप लोग ये देख लीजिएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा बात करें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो कि मैंने बताया, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट सबसे मस्ट है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट स्किल बेस्ड पर होगा, भले ये क्वालिफाइंग नेचर का, जैसे कि मैंने ऊपर बताया ना कि आपको जो है प्रोफिशिएंट ट्रेड जो कहा जा रहा है कि प्रोफिशिएंट के नहीं, वो वहाँ पे एक्सपीरियंस ही काउंट किया जाएगा। आपके पास एक्सपीरियंस रहेगा तो ही आप जो है वहाँ पे ये देख पा रहे हैं proficient in the applied trade, जो प्रोफिशिएंट ट्रेड की बात की गई है एडवर्टाइजमेंट नोटिस में, वहाँ पर आपको एक्सपीरियंस देना पड़ेगा, भले वो स्किल बेस्ड हो क्यों ना हो। अब यहाँ पे थोड़ा सा जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा बात करेंगे, टोटल तीस पेज का नोटिफिकेशन है। यहाँ पर अलग अलग, यहाँ पर आपको सबसे पहले आप एक ही बार रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, उसके बाद पहले रजिस्ट्रेशन होगा, आपको ओ टी आर होगा, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म करेंगे, फिल करेंगे, उसके बाद थर्ड स्टेप में पेमेंट। आप लोग कोशिश कीजिएगा बिल्कुल सही कर दिएगा, क्योंकि एक बार रजिस्ट्रेशन हो गया तो आपको उस मेल आईडी से या मोबाइल नंबर से दोबारा रजिस्ट्रेशन।
दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन में कोई गलती कर देते हैं तो आपको मोबाइल नंबर और मेल आईडी दोबारा चेंज करेंगे तो ही नया रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन केवल एक बार ही होगा। पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, उसके बाद तब पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पे तीन स्टेप में फॉर्म अप्लाई होना होगा और ये तीनों देख पा रहे हैं ऑनलाइन मोड में ही फॉर्म अप्लाई होगा, ऑफलाइन मोड में फॉर्म अप्लाई नहीं होगा। यहाँ पे नीचे की तरफ हम स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा आगे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे प्रोफार्मा दिया हुआ है, अलग अलग N O C certificate, S C, S T, W S. तो आप लोग अपने इसी प्रोफार्मा के हिसाब से आप जो है अपना जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का आप जो है बनवा लीजिएगा कास्ट सर्टिफिकेट और जो भी है एनओसी वगैरह एक्स सर्विसमैन के लिए। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जो वैकेंसी है स्टेट वाइज उसके बारे में। तो यहाँ पे अलग अलग स्टेट की अलग अलग वैकेंसी दी गई है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ आपको दिखेगा। यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे क्या लिखा है कि जो कॉबलर की वैकेंसी है वो बाईस वैकेंसी है, अलग अलग स्टेट में देख पा रहे होंगे यहाँ पे दिया हुआ है। फिर यहाँ पे बात करते हैं टेलर की बारह वैकेंसी, यहाँ पे अलग अलग स्टेट में वैकेंसी दी हुई है। कांस्टेबल कुक की चार सौ छप्पन वैकेंसी है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और जो है वाटर कैरियर की जो है दो सौ अस्सी वैकेंसी है। तो अलग अलग स्टेट में अलग अलग वैकेंसी जारी की गई। जैसे कि हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं, अंडमान निकोबार की बता दें तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कांस्टेबल कॉबलर की एक भी वैकेंसी नहीं है। तो अंडमान और निकोबार वाले वे अप्लाई नहीं कर सकते, अदर स्टेट में तो बिल्कुल नहीं कर सकते, वो केवल अपने स्टेट में कर सकते हैं। अब बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश में देख पा रहे हो केवल एक वैकेंसी है, वो भी अनरिजर्व के नाम पर है। तो यहाँ पर जो है अनरिजर्व से आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करें अरुणाचल प्रदेश में एक भी वैकेंसी नहीं है, असम में एक वैकेंसी है। बिहार की बात करें तो बिहार में दो वैकेंसी है, जिसमें एक अनरिजर्व की है और एक ओबीसी की है। तो यहाँ पे दो ही वैकेंसी आपको सिर्फ अपने स्टेट में ही आप अप्लाई कर सकते हैं, अदर स्टेट में अप्लाई नहीं कर सकते। तो ऐसे आप लोग देख लीजिएगा। और यहाँ पर हम थोड़ा सा आगे की तरफ बात करें तो यहाँ पे वॉशरमैन की देख पा रहे हैं एक सौ पच्चीस वैकेंसी है, कांस्टेबल बार्बर की एक सत्तावन वैकेंसी है, कांस्टेबल स्वीपर की दो सौ तिरसठ वैकेंसी है, कांस्टेबल वेटर की पाँच वैकेंसी है। और टोटल यहाँ पे बात करें तो बारह सौ बीस वैकेंसी है। अलग अलग स्टेट में अलग अलग आपको देखने के लिए मिलेंगी। अगर आपके स्टेट में वैकेंसी है तो ही आप फिल कर पाएंगे, अगर आपके स्टेट में वैकेंसी नहीं है तो आप फिल नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे बात करें, यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। कॉबलर की एक वैकेंसी है, किस कैटेगरी में है वो भी यहाँ पे अलग अलग स्टेट में अलग अलग कैटेगरी में आपको देखने के लिए मिलेगी। तो आप लोग देख लीजिएगा। और यहाँ पे टोटल ये नोटिफिकेशन मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। तो कैसी लगी वीडियो आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। आर्मी ऑर्डिनेंस कॉप्स की जो है फॉर्म की लास्ट डेट कल है अट्ठाईस फरवरी को। और उसके साथ साथ N P C I L Tarapur Maharashtra की भी लास्ट वेकें लास्ट डेट है कल फरवरी में, अट्ठाईस फरवरी को। तो आप लोग अगर एलिजिबल हैं तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा भी और सारी अप्रेंटिस आई हुई हैं, अगर आप उसका क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फॉर्म की वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए ये भी हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
और अगर हम हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा। क्या है कि आपके लाइक से हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। अगर आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब करेंगे तो कोई भी अपडेट हो ITI से रिलेटेड आपको हमेशा मिलती रहेंगी। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।